Good morning students, welcome back to our online class. कल हमने किया था मीनिंग ऑफ doping, आज हम करेंगे classification of doping. Classification of doping हम इनको टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। कैसे? फर्स्ट है परफॉर्मेंस इन्हांसिंग सब्सटेंस, जो हमारी परफॉर्मेंस को बढ़ाते हैं वो सब्सटेंस होते हैं, ठीक है, जो एथलीट लेते हैं अपनी परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए। Then second है फिजिकल मेथड्स। फिजिकल मेथड्स वो होते हैं जो हम अपनी बॉडी बनाने के लिए, मसल का साइज बढ़ाने के लिए इंजेक्शन लेते हैं, प्रोटीन लेते हैं, ठीक है। हाँ, आज हम करेंगे परफॉर्मेंस इन्हांसिंग सब्सटेंस, जो परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए सब्सटेंस लिए जाते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। वैसे तो वो बैन होते हैं, बट कई एथलीट, कई प्लेयर उनका यूज़ करते हैं अपनी परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए। सबसे पहले है स्टिमुलेंट्स। जो स्टिमुलेंट्स सब्सटेंस है ये अगर एक एथलीट प्लेयर लेता है तो उसका क्या होता है, उसमें अलर्टनेस बढ़ जाती है, ठीक है। कैसे बढ़ जाती है? उत्तेजित हो जाता है वो, ठीक है। कैसे? Enhancing alertness by increasing heart and breathing rates. इससे, इसका सेवन करने से जो हमारी अलर्टनेस बढ़ती है, ठीक है, अब हम अलर्ट हो जाते हैं, ठीक है। Increasing heart and breathing rate, heart and breathing rate बढ़ता है। Then improve reaction time and reduce the feeling of fatigue, ठीक है। जो रिएक्शन टाइम है वो इम्प्रूव होता है। रिएक्शन टाइम कैसे इम्प्रूव होता है? जैसे मैंने रेस स्टार्ट करवानी है आपको, मैंने आपको बोला ऑन your mark and फिर बोला रेस गोइंग टू स्टार्ट या रेस स्टार्ट, तो उस स्टार्ट पे आप, उस क्लैप पे, विसल पे आपकी बॉडी क्या रिएक्ट करती है, ठीक है, कितनी जल्दी रिएक्शन करती है, ठीक है, उसको कहा जाता है रिएक्शन, इम्प्रूव रिएक्शन, ठीक है। जब, जब एथलीट अलर्ट होएगा तो उसका रिएक्शन टाइम क्या होएगा, इम्प्रूव होएगा, वो जल्दी रिएक्ट करेगा, ठीक है। Reduce the feeling of fatigue, ठीक है, क्या करती है ये, ये करती है जो आपको थकावट आती है उसको क्या ख़त्म करती है, ठीक है। ख़त्म था क्या मतलब हम कह सकते हैं इसको भी, ये हमारे को फील नहीं होने देती। थकावट तो हमको आती है बट अगर हम ये सब्सटेंस लेते हैं तो हमारे को फील नहीं होती, ठीक है। इंक्रीज एग्रेशन, ठीक है, जो भी प्लेयर, जो भी एथलीट इसका यूज़ करते हैं वो बहुत ही गुस्से वाले होते हैं, चिड़चिड़ेपन वाले हो जाते हैं। Then second है एनाबॉलिक स्टीरॉइड्स। एनाबॉलिक स्टीरॉइड्स वो, वो होते हैं जो आपने कई बार देखा होगा, अभी इंजेक्शन से किसी ने अपनी मसल बनाई, इंजेक्शन लगा के अपनी बॉडी बना रहे हैं, ठीक है, उनको क्या कहते हैं, एनाबॉलिक स्टीरॉइड्स कहते हैं, ठीक है। Increase muscle size and strength, इससे क्या होता है, इंक्रीज होती है मसल साइज और strength. Help to train hard and recover quickly, ठीक है, जो इसमें ज़्यादा से ज़्यादा हार्ड वर्क करने की हिम्मत आती है, ठीक है। अगर एनाबॉलिक स्टीरॉइड्स हम लेते हैं तो हम ज़्यादा टाइम कोई स्पोर्ट्स एक्टिविटी कर सकते हैं। मान लो कोई जिम लगाता है तो वो अगर आधा घंटा लगाता है तो अगर वो एनाबॉलिक स्टीरॉइड्स ले रहा है तो वो एक घंटा लगाएगा, ठीक है। May lead to serious health issue, अगर कोई इसको यूज़ करता है तो बहुत सारे हेल्थ इशू हो जाते हैं। कैसे? जो हमारी बॉडी पे एक्ने हो जाते हैं, ठीक है, वो कॉमन कॉमनली है, ठीक है, कॉमन है वो, ठीक है। और जो लड़कियाँ उसको यूज़ करती हैं तो उनका क्या होता है, मतलब फेस पे जैसे हेयर ग्रोथ हो जाती है, ठीक है, तो इससे मतलब जो हेल्थ के इशू हो जाते हैं। Then beta two agonists, ये वैसे अगर बात करें तो इसकी ये बना है जो अस्थमा के पेशेंट होते हैं उनके लिए बना है, ठीक है, क्योंकि अस्थमा के जो पेशेंट होते हैं उनको सांस नहीं आता, ठीक है, सांस नहीं आता तो सांस को सही ढंग से सांस आने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। बट कई एथलीट, कई प्लेयर्स अपनी परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए इसका यूज़ करते हैं। कैसे करते हैं, हम करते हैं Widens the airway and the lungs more oxygen. मान लो जो हमारी सांस ने ले की जो नाड़ी है वो इतनी है, अगर हम इसका यूज़ करते हैं, बीटा टू एगोनिस्ट का यूज़ करते हैं, उसको क्या करता है वो बढ़ा देता है, वो इतना कर देता है। देखो इतने से इतने में क्या होएगा, ऑक्सीजन है जो ज़्यादा सप्लाई होएगी, अच्छे से सांस आएगा, ठीक है। अगर ऑक्सीजन ज़्यादा सप्लाई होएगी तो हम ज़्यादा टाइम तक कोई एक्टिविटी कर सकते हैं, ठीक है। Then use to treat asthma patient, ये अस्थमा पेशेंट के लिए यूज़ होता है। बट जो एथलीट हैं, ज़्यादा सहन शक्ति वाले स्पोर्ट्स करते हैं, वो अपनी परफॉर्मेंस को लंबे समय तक इस एक्टिविटी को करने के लिए यूज़ करते हैं। जैसे particularly used in endurance sports such as cycling, swimming, ठीक है। जो स्विमिंग करते हैं, साइकिलिंग करते हैं, वो इनका यूज़ करते हैं अपनी परफॉर्मेंस बढ़ाने के लिए। कैसे उनको होता है, वो जो हमारा ट्रैकिया है वो ज़्यादा चौड़ा हो और उसमें ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन जाए। अगर ऑक्सीजन ज़्यादा जाएगी तो वो लंबे समय तक अपनी जो स्पोर्ट्स एक्टिविटी है वो आसानी से कर सकती हैं। Thank you.